Hello friends, welcome to NET JRF Mind. Public administration के इस Crash Course में हम देख चुके थे scientific management theory, classical theory, M P Follett, Chester Barnard और ह्यूमन रिलेशन थ्योरी। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ये जो क्लासेस हो चुकी हैं आप इन क्लासेस को भी ज़रूर देख लें, क्योंकि यहाँ से भी आपके नेट के एग्ज़ाम में काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज हम पढ़ने वाले हैं Behavioural Theory, ठीक है। और आगे आने वाली क्लासेस में हम देखेंगे डिसीजन मेकिंग थ्योरी क्या होता है, मोटिवेशन थ्योरी, पीटर ड्यूकर का एमबीओ मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव क्या है और इकोलॉजिकल अप्रोच को समझेंगे आने वाली क्लासेस में। इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो आज का टॉपिक है हमारा Behavioural Theory. देखिए फ्रेंड्स, Behavioural Theory को न्यू ह्यूमन रिलेशन थ्योरी भी कहा जाता है, ठीक है। तो Behavioural Theory किसने दी थी? David Easton, Chris Argyris, McGregor और रेंसिस लिकार्ट, ठीक है। तो Behavioural Theory से ये चार थिंकर हमारे रिलेटेड हैं। देखिए सबसे पहले देखते हैं डेविड ईस्टन के बारे में। David Easton, he has mentioned the following eight basic premises of behavioralism. David Easton ने फ्रेंड्स बिहेवियरलिज्म के एट बेसिक प्रीमाइसिस बताए थे। एट बेसिक प्रीमाइसिस का मतलब क्या है? जिस पर आपकी बिहेवियरलिज्म की जो थ्योरी है वो आधारित है, ठीक है। और उन्होंने इन एट बेसिक प्रीमाइसिस को इंटेलेक्चुअल फाउंडेशन स्टोन्स बताया था बिहेवियरलिज्म का, ठीक है। तो आप ये वर्ड याद रखेंगे कि इंटेलेक्चुअल फाउंडेशन स्टोन किसे कहा जा रहा है और किसने कहा है, डेविड ईस्टन ने, ठीक है। इन्हीं एट बेसिक प्रीमाइसिस को डेविड ईस्टन ने इंटेलेक्चुअल फाउंडेशन स्टोन भी कहा है। और ये एट बेसिक प्रीमाइसिस क्या हैं जिस पर बिहेवियरलिज्म की थ्योरी आधारित है, ठीक है। तो सबसे पहला है regularities, verification, techniques, quantification, values, systemisation, pure science और इंटीग्रेशन। फ्रेंड्स आपको ये इसी क्रम में याद रखने होंगे, ठीक है। तो हो सकता है आपसे इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने के लिए पूछा जाए, तो इनको इसी क्रम में याद रखना होगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, देखिए। तो ये थे डेविड ईस्टन। तो एट बेसिक प्रीमाइसिस की बात किसने की है? डेविड ईस्टन। दूसरे हैं हमारे क्रिस आर्गियरिस, ठीक है। तो Chris Argyris, his book Personality and Organisation 1957 deals with relationship of individual and organisation. तो क्रिस आर्गियरिस की बुक का नाम है पर्सनैलिटी एंड ऑर्गेनाइजेशन, जो कि 1957 में पब्लिश हुई थी, ठीक है। तो ये बुक डील करती है किस चीज़ से?
एक इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशन की रिलेशनशिप को ये डील करती है, ठीक है, कि एक इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशन के बीच में कैसा रिलेशनशिप होता है। तो क्रिस आर्गियरिस ने एक थ्योरी दी थी, इमैच्योरिटी एंड मैच्योरिटी थ्योरी, ठीक है। तो इस थ्योरी में इन्होंने बताया था, उनका विश्वास था कि एक ऑर्गेनाइजेशन में जो लोग आते हैं वो शुरू में इमेच्योर होते हैं और बाद में जो है वो संगठन में ही मैच्योर बन जाते हैं, ठीक है। तो in this theory he believes that people in organisation have a tendency to grow from an immature state immature state to mature one. तो क्रिस आर्गेरिस यही कहते हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन में ऐसी टेंडेंसी देखी गई है कि जब लोग उस एक संगठन में आते हैं तो वो इमेच्योर होते हैं और वो इमेच्योर से फिर मैच्योर बन जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, क्रिस आर्गेरिस ने एक और थ्योरी दी थी जिसका नाम है फ्यूज़न प्रोसेस थ्योरी। तो फ्यूज़न प्रोसेस थ्योरी क्या कहती है? फ्यूज़न प्रोसेस थ्योरी को आपकी Chris Argyris and E W Beck दोनों ने मिलकर दिया है, ठीक है। तो according to this theory both the organisation and individual seek to attain self realisation. तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग एक जो ऑर्गेनाइजेशन होता है और इंडिविजुअल होता है, दोनों ही अपनी एक पहचान बनाना चाहते हैं, ठीक है। देखिए, the individual uses the organisation to further his own goal, this is known as personalising process. तो क्रिस आर्गेरिस कहते हैं कि जब एक इंडिविजुअल एक ऑर्गेनाइजेशन को अपने फ़ायदे के लिए, अपने फ़ायदे के लिए ओन गोल, अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करता है, तब यह एक पर्सनलाइजिंग प्रोसेस कहलाती है, ठीक है। देखिए, on the other hand when organisation uses the individual to reach its own goal, this is known as socialising process. तो क्रिस आर्गेरिस कहते हैं कि जब एक ऑर्गेनाइजेशन इंडिविजुअल को अपने गोल के लिए यूज़ करता है तब यह सोशलाइजिंग प्रोसेस कहलाता है, ठीक है। तो the simultaneously operations of these process is called fusion process, ठीक है। जब ये दोनों चीज़ें एक साथ होती हैं, ठीक है, साइमल्टेनियसली एक साथ होती हैं जब ये दोनों चीज़ें, तब यह फ्यूज़न प्रोसेस कहलाता है। इसका मतलब ये है कि जब दोनों चीज़ें, मतलब जब एक ऑर्गेनाइजेशन और इंडिविजुअल दोनों को लाभ होता है, ठीक है, तब ये क्या कहलाता है, फ्यूज़न प्रोसेस। तो ये आपकी थी फ्यूज़न प्रोसेस थ्योरी जो कि क्रिस आर्गेरिस दिए थे, ठीक है। देखिए, एम सी ग्रेगर तीसरे थिंकर कौन है, बिहेवियरल थ्योरी से जुड़े हुए एम सी ग्रेगर, ठीक है। तो sorry Mac Gregor Mac Gregor इनका नाम है।
तो McGregor he propounded motivation theory popularly known as Theory X and Theory Y in his classical book The Human Side of Enterprises 1960. तो मैकग्रेगर जो है एक मोटिवेशन थ्योरी दिए, ठीक है। ये मोटिवेशन थ्योरी जो है theory X and theory Y के नाम से जानी जाती है। इनकी एक बुक थी the human side of enterprise जो कि 1960 में पब्लिश हुई थी, तो उन्होंने इसी बुक में इस थ्योरी को दिया था। फ्रेंड्स, आपसे जो है एग्जाम में theory X and theory Y के नाम से पूछा जाएगा, ठीक है, कि theory X and theory Y किसने दी, तो ये मैकग्रेगर ने दी थी, ठीक है। देखिए, what is theory X and theory Y. तो थ्योरी एक्स कहती है कि पीपल हेट वर्क, लोग जो हैं वो काम से नफरत करते हैं, ठीक है। थ्योरी वाई क्या कहती है कि no, people like work, people तो काम को पसंद करते हैं। थ्योरी एक्स क्या कहती है कि people have to be forced to work, लोगों को काम करने के लिए फोर्स करना पड़ता है। थ्योरी वाई क्या कहती है कि people drive themselves and work effectively, कि नहीं, जो लोग हैं वो अपने आप काम करते हैं और अच्छे से काम करते हैं, ठीक है। देखिए थ्योरी एक्स क्या कहती है, थ्योरी एक्स कहती है कि people prefer to be told what to do. तो थ्योरी एक्स कहती है कि लोगों को बताना पड़ता है कि क्या काम करना है, लेकिन थ्योरी वाई कहती है कि people will take the initiative given opportunity, कि लोग अपने आप से ही इनिशिएटिव, अपने आप से ही काम करना पसंद करते हैं, अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना, उठाते हैं, ठीक है। थ्योरी एक्स कहती है कि no, people are selfish and have no interest in the organisation, people जो है सेल्फिश होते हैं और ऑर्गेनाइजेशन में उन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं होता। जबकि थ्योरी वाई कहती है कि people will commit themselves to objectives if it is beneficial to them. Theory Y कहती है कि लोग एक ऑर्गेनाइजेशन के जो ऑब्जेक्टिव होते हैं उसके लिए कमिटेड होते हैं उसको पाने के लिए, ठीक है, यदि यह चीज़ उनके लिए भी लाभ देने वाली हो, ठीक है, उनके लिए भी बेनिफिशियल हो, तो लोग उस ऑब्जेक्टिव को पाने के लिए काम करना पसंद करते हैं। Theory X represent classical theory of management. Classical theory हमने पढ़ी थी ना लास्ट क्लास में, तो थ्योरी एक्स जो है क्लासिकल थ्योरी को ही रिप्रेजेंट करती है मैनेजमेंट की। Theory Y represent behavioural theory of management, तो थ्योरी वाई बिहेवियरल थ्योरी को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है, मैनेजमेंट की। तो ये थी आपकी theory X and theory Y जो कि मैकग्रेगर ने दी थी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आपके, आपके अगले थिंकर हैं रैंसिस लिकार्ट। इन चारों ने मिलकर बिहेवियरल थ्योरी को दिया था, ठीक है, याद रखना। तो आपके थिंकर हैं रैंसिस लिकार्ट। तो रैंसिस लिकार्ट ने मैनेजरियल एफिशिएंसी पर ज़्यादा बल दिया है, ठीक है, कि एक संगठन तभी अच्छे से काम करेगा जब उसका जो मैनेजमेंट है वो इफ़ेक्टिव तरीके से हो, ठीक है, मैनेजमेंट अच्छा हो। तो रैंसिस लिकार्ट ने मैनेजरियल एफिशिएंसी पर ज़्यादा बल दिया, ठीक है। इन्होंने फोर मैनेजमेंट सिस्टम बताए थे।
ये चारों इंपॉर्टेंट है, आप इस, इनको इसी क्रम में याद रखना, ठीक है। तो पहला है एक्सप्लॉइटेटिव, ऑथोरिटेटिव। एक्सप्लॉइटेटिव जहाँ जो है लोगों का क्या किया जाता है, शोषण किया जाता है, ठीक है। दूसरा है बेनिवोलेंट ऑथोरिटेटिव, जहाँ पर लाभ पहुँचाया जाता है। कंसल्टेटिव जहाँ पर परामर्श किया जाता है, ठीक है। और चौथा है पार्टिसिपेटिव ग्रुप, जहाँ पर डिसीजन मेकिंग में, ठीक है, जहाँ पर डिसीजन मेकिंग में लोगों को साथ लिया जाता है, उनकी भी राय ली जाती है, ठीक है, उनसे भी विचार किया जाता है, तो सबकी पार्टिसिपेशन होती है डिसीजन मेकिंग में। यह है आपका पार्टिसिपेटिव ग्रुप। और रैंसिस लिकार्ट जो हैं वो पार्टिसिपेटिव ग्रुप को ही ज़्यादा प्रीफर करते हैं, ठीक है। तो ये रैंसिस लिकार्ट के फोर मैनेजमेंट सिस्टम थे, exploitative, authoritative, benevolent authoritative, consultative और पार्टिसिपेटिव ग्रुप, ठीक है। देखिए रैंसिस लिकार्ट की ये बुक्स हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको भी इसी क्रम में याद रखना। पहली बुक है न्यू पैटर्न्स ऑफ मैनेजमेंट जो कि 1961 में पब्लिश हुई थी। दूसरी बुक है द ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन जो कि 1967 में पब्लिश हुई थी। तीसरी बुक है new ways of managing conflict जो कि 1976 में पब्लिश हुई थी। यहाँ पर आप एक चीज़ याद रखना, कॉन्फ्लिक्ट वर्ड से आप जो हैं आ, क्या बोलते हैं, मिसअंडरस्टूड मत कर देना कि ये एम पी फोलेट की बुक है, ठीक है, क्योंकि एम पी फोलेट ही कॉन्फ्लिक्ट के बारे में बात कर रही थी ना, तो इसीलिए आप जो है ध्यान रखना इस चीज़ का। ये किसकी बुक है, new ways of managing conflict, ये बुक है आपकी रैंसिस लिकार्ट की, ठीक है। तो ये तीनों बुक आप इसी क्रम में याद रखना और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये वीडियो, ये क्लास कैसी लगी। Thank you.